ये है टाटा की सिएरा जो कि अभी 2023 वाले ऑटो एक्सपो में डेब्यू करी गई है। और काफी लोग इंक्लूडिंग मी मानते हैं कि गाड़ी काफी कुछ सेम है, काफी कुछ इंस्पायर्ड है लैंड रोवर डिस्कवरी से या फिर लैंड रोवर Defender से। तो चलो फिर इसका फैक्ट चेक कर लेते हैं, जिसके लिए अगर हम 1992 में जाते हैं तो Tata Sierra टाटा की एकदम पिनिकल गाड़ी थी, जिसमें आपको इस ब्रांड की बेस्ट टेक्नोलॉजी, बेस्ट परफॉर्मेंस और आपको बेस्ट फीचर्स मिलते थे। और उस टाइम इस गाड़ी के एस्थेटिकली दो डिफरेंट यूनिक फीचर्स थे जो कि एकदम स्टैंड आउट करते थे, जिसमें एक तो ये गाड़ी सिर्फ टू डोर फॉर्मेट में आती थी, तो इसलिए इस गाड़ी की लुक्स काफी यूनिक हो गई थी, क्योंकि उस टाइम काफी कम एसयूवीज थी ऐसी जिसमें आपको सिर्फ दो दरवाजे मिलते हैं और थोड़ा उस टाइम ये इम्प्रैक्टिकल था, पर एटलीस्ट कूल लगता था। और दूसरा था कि क्योंकि ये गाड़ी टू डोर थी तो आपको पीछे कोई ऐसे दरवाजा वगैरह मिलता था नहीं, तो इसलिए पीछे वाला कांच काफी लंबा था, काफी ऐसे चौड़ा सा था, जो कि गाड़ी की आधी लेंथ को कवर करता था। और साथ ही में ये कांच ऊपर की तरफ इसकी छत की तरफ फोल्ड होता था और बढ़िया मजा आते थे इस गाड़ी में ऐसे घूमने में, जैसे ये वाले भाई साहब घूम रहे हैं, काफी कूल लग रहे हैं घूमते घूमते। और बाकी कूल carversal भी है, जाके सब्सक्राइब कर लो, हमें वर्ल्ड की बेस्ट कार कम्युनिटी बनानी है और आप सब बना सकते हो, तो सब्सक्राइब कर लो, एक सेकंड जाएगा और आप भी एक कम्युनिटी मेंबर बन जाओगे। पर दोस्तों जो करंट वाली सिएरा है वो काफी डिफरेंट है इस वाली गाड़ी से, और इसमें आपको एकदम नई अप्रोच मिलती है, आपको एकदम नई लुक्स मिलती है। लेकिन टाटा ने फोकस करा है हर एक पार्ट में जो पहले वाली सिएरा है उसे होमाज देने का, लेकिन जो लुक्स है काफी अब कॉन्ट्रोवर्शियल सी भी बन गई है, क्योंकि सामने से कुछ और है, साइड से कुछ और है, पीछे से कुछ और है। जिसमें अगर आप सामने से आए तो काफी लोग कह रहे हैं कि इस गाड़ी में आपको Defender वाली लुक्स मिलती है, काफी लोग कह रहे हैं कि आपको डिस्कवरी वाली लुक्स मिलती है। और दोस्त अगर आप सच्ची में देखें तो आपको टाटा विंगर वाली लुक्स मिलती है, जो कि टाटा की एक ट्रैवलर टाइप बस है, जिसमें भाई हम carversal प्रोस बिल्कुल झूठ नहीं बोलेंगे, जो सच है वही बोलेंगे।
Tata Winger.
हम ऐसे हाइपोथेटिकली बोल नहीं सकते कि इस गाड़ी में आपको Defender वाली लुक्स मिलती है। सच के साथ दो और सच के साथ बढ़ो, दिस इज आवर पॉलिसी. जिसमें आपको एक सिंगल पार्ट वाली एक लंबी सी लाइट मिलती है एलईडी वाली, जो कि ऑलमोस्ट गाड़ी की पूरी विड्थ है उसको कवर करती है और काफी कूल लगती है। और उसके नीचे अगर आप देखें जो इस गाड़ी का बम्पर है उसमें आपको बहुत ही सारे ब्लैक एलिमेंट मिलती है जो कि ऊपर तक आ रहे हैं और थोड़ी ट्रायंगुलर फॉर्मेशन में है, जिसमें आपको ऊपर ऊपर कोई इसके फॉग लैम्प मिलते हैं। और साथ ही में जो इसके नीचे वाला पार्ट है उसमें आपको ग्रे कलर की स्किड प्लेट मिलती है, जो कि काफी कूल लग रही है और थोड़ी थोड़ी Defender वाली फील दे रही है। अब हम कह नहीं सकते Defender जैसी है, पर थोड़ी थोड़ी फील दे रही है। और एक इसमें कूल चीज है कि जो इसका टाटा वाला लोगो है वो सामने से इल्यूमिनेट होता है, जो कि हमने ऑटो एक्सपो में भी देखा था, काफी कूल लगता है। और भाई मुझे अब बंद करना पड़ेगा उस वाली वीडियो को प्लग करना, भाई पता नहीं कितनी बारी कर चुका हूँ, जाके आप एक और बारी देख लो भाई, वन लाख सेवेंटी थाउजेंड हो गए उस पर व्यूज, दो लाख कर लेते हैं। और साइड में अगर आप देखें तो थोड़ी थोड़ी टॉक स्टार्ट होती है कि इस गाड़ी में आपको थोड़ी थोड़ी जो Defender है और जो डिस्कवरी है वैसी लुक्स मिलती है। जिसमें ऊपर अगर आप इसकी छत को देखें तो आपको ऐसे रोटेटिंग वाला या फिर एक बल्जिंग वाली छत वाला फॉर्मेट मिलता है, जैसा एग्जैक्टली आपको डिस्कवरी में मिलता है। तो ये आप कह सकते हैं कि थोड़ा बहुत सेम लग रहा है और इससे जो गाड़ी की लुक्स है थोड़ी सेम लग रही है। अगर आप उसके नीचे आते हैं तो इस गाड़ी की विंडो लाइन एकदम सीधी है, एकदम ऐसे स्ट्रेट सी है, जिसमें आपको बीच में काफी बड़ा एक डिवाइडर सा मिलता है, जो कि ना तो डिस्कवरी में आता है ना तो Defender में आता है, वैगनर ईवी में आता है। तो दोस्तों टाटा मोटर किसी भी गाड़ी में भेदभाव नहीं करते, एक ही सिंगल गाड़ी में बस से इंस्पिरेशन ले लेंगे, एक ऑफ रोडिंग एसयूवी से इंस्पिरेशन ले लेंगे, एक सस्ती सी इलेक्ट्रिक गाड़ी से इंस्पिरेशन ले लेंगे, ताकि आपको बेस्ट प्रोडक्ट डिलीवर कर पाए। तो भाई यही हमारी भी फिलोसफी अगर आप देखें carversal पे, जिसमें हम कहीं से भी इंस्पिरेशन ले लेते हैं, कहीं से भी फोटोज उठा लेते हैं ताकि आपको बेस्ट वीडियोस मिले। और हाँ, बाकी बेस्ट से याद आया कि अभी हम carversal वाली टीम आप सबके लिए काफी कूल चीज पे काम कर रहे हैं जो कि आपको पसंद आने वाली है मेरे ख्याल से। काफी मेहनत करेंगे उस पर और उस वाली इंडस्ट्री में शायद उसका जो एकदम एक्सपीरियंस है बेस्ट होने वाला है, तो उसके लिए ट्यून इन रहना। और इसके अगर आप और नीचे आते हैं तो इसके जो दरवाजे है एकदम यूनिक है और कोई भी गाड़ी से रिसेंबल करते नहीं है, जिसमें आपको जो डोर हैंडल है एकदम ऐसे सीमलेस वाले मिलते हैं जैसे एक्सयूवी सेवन डबल वगैरह में आते हैं। और ये खोलने की कोशिश करी थी, ये खुले नहीं थे ऑटो एक्सपो में, लेकिन उसके नीचे आपको थोड़ी सिमिलैरिटी दिखनी शुरू हो जाएगी, जिसमें जो इस गाड़ी के व्हील आर्चेज है काफी कुछ Defender जैसे मिलते हैं। लेकिन दोनों कार्स में सिमिलैरिटी इसलिए काफी ज्यादा लगती है क्योंकि इस गाड़ी में आपको जो पीछे वाला ओवरहैंग है काफी कम मिलता है जैसे आपको Defender में मिलता है, तो इसलिए गाड़ियों के प्रोपोर्शन काफी कुछ सिमिलर लगते हैं। और जो व्हील्स वगैरह इस गाड़ी के काफी यूनिक है, डुअल टोन थीम वाले, जो कि बहुत ही बड़े बड़े हैं इस वाले कॉन्सेप्ट मॉडल में। जो असली गाड़ी है उसमें आपको अठारह उन्नीस इंच के मिलने वाले हैं। लेकिन दोस्तों जो रियल सिमिलैरिटी है वो इसके पीछे थोड़ा और आने में स्टार्ट होती है, जिसमें इसकी और डिस्कवरी की जो साइड बैक प्रोफाइल है, अगर आप एकदम पीछे का पतला पोर्शन देखें तो काफी कुछ सिमिलर है, जिसमें आपको लंबा सा एक स्पॉइलर मिलता है जैसे डिस्कवरी में आता है, और थोड़ा सा आपको बल्ज मिलता है इसके कांच के ऊपर से इसकी डिक्की में डिस्कवरी जैसे। पर दोस्तों अगर आप आए और सिमिलैरिटी में तो पीछे अगर आप आते हैं तो इस गाड़ी की लुक्स जो है ना तो डिस्कवरी जैसी दिखती है ना तो Defender जैसी दिखती है। इस गाड़ी की लुक्स डिस्कवरी के कॉन्सेप्ट जैसी दिखती है, उसके लॉन्च से पहले जो आया था, और मैंने ढूंढ के निकाला काफी मुश्किल से। होना भाई मैं कूल, जिसमें काफी कुछ दोनों कार सिमिलर लग रही है, थोड़ी बहुत लग रही है एटलीस्ट। जिसमें सिएरा में आपको एक लंबी वाली टेललाइट मिलती है जो कि कनेक्ट हो रही है दोनों पार्ट्स में और काफी कूल लग रही है। और नीचे आपको टाटा का लोगो मिलता है उसके, जो इसके पीछे का कांच है काफी बड़ा सा है और थोड़ा ऐसे अंदर को है एज कंपेयर टू इसकी डिक्की। और वैसी आपको लुक्स थोड़ी बहुत डिस्कवरी के कंसेप्ट मॉडल में मिलती है, जिसमें आपको लंबी लंबी टेललाइट्स मिलती है जो कि कनेक्टेड नहीं है पर थोड़ी फील दे रही है कनेक्टेड वाली। दोनों कार्स में आपको मोटे मोटे ब्लैक कलर के बम्पर मिलते हैं पीछे, जो कि ऑलमोस्ट सेम शेप के है, सेम प्रोपोर्शन के है। और दोनों बम्पर्स के नीचे आपको क्लैडिंग मिलती है जो कि ऐसे थोड़ी ग्रेइश कलर की है। फिर दोस्तों जो अंदरूनी सेक्शन है उसमें भी काफी तगड़ी सिमिलैरिटीज है, जिसमें जो डैशबोर्ड है वो तो ऐसे अलग सा ही है, उसमें आपको कुछ ऐसे <laughs> सिमिलैरिटी मिलती नहीं है, काफी ऐसे मल्टी लेयर्ड फॉर्मेट है इसमें, जिसमें आपको ऐसे डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स मिलती है। और एक इसकी लेयर में आपको ऐसे पत्ते मिलते हैं, ब्रोकली सी उगी मिलती है, और ये मैंने ऑटो एक्सपो में भी नोटिस करी थी। पर भाई मैं तो ब्रोकली खाता नहीं, मैं तो ऐसे राजमा वाजमा खाता हूँ, छोले भटूरे वगैरह, तो इसलिए ब्रोकली वगैरह मैं नहीं खाता। अगर ऐसे भटूरे भटूरे लगा सकते तो सही है, ब्रोकली का मेरे लिए कोई काम नहीं है। बाकी डैशबोर्ड में आपको डुअल स्क्रीन वाला फॉर्मेट मिलता है, जिसमें आपको दो ऐसे स्क्रीनें मिलती है, काफी कूल लगती है। और इसके अंदर जो गाना बज रहा है वो भी ग्रीन ग्रीन ग्रास है, तो भाई ग्रास है काफी प्यारा टाटा मोटर्स को। और साथ ही में इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का यूआई काफी यूनिक लग रहा है, जिसमें 310 किलोमीटर की रेंज दिखा रहा है इसके 79% चार्ज में। तो मैंने कैलकुलेट करी है और इसकी जो बैटरी है वो अराउंड 400 किलोमीटर की बन रही है, पर ऑब्वियसली इतनी नहीं होगी, तो बहुत ही कम है, पाँच सौ छह सौ की होगी इस गाड़ी में। बस वो थोड़ा ऐसे मैथमेटिकल एरर है, तो इसलिए मैं एडवाइस करता हूँ कि ऐसे सिक्स नाइन वगैरह लिखना शुरू कर दो अपने ऐसे टैकोमीटर वगैरह में, ताकि कोई ऐसे मिसअंडरस्टैंडिंग भी ना हो और बढ़िया मजे भी आए लोगों को देखने में। पर लेकिन जो इस गाड़ी का स्टीयरिंग है उसकी जो प्लेसमेंट है और साथ ही में जो स्टीयरिंग का डिजाइन है आपको ऑलमोस्ट सेम मिलता है जैसे Defender में आता है, जिसमें आपको फोर स्पोक वाला स्टीयरिंग मिलता है, जिसमें आपको ऊपर दो बड़े बड़े स्पोक मिलते हैं, नीचे आपको छोटे वाले मिलते हैं। और जो स्टीयरिंग का प्लेसमेंट है वो भी काफी कुछ सिमिलर है, थोड़ी सी अपराइट सी है ट्रक वाली फील वाली, तो इसलिए ये आपको थोड़ा सिमिलर मिलता है दोनों कार्स में। पर लेकिन जो इसके एसी वेंट का कंट्रोल है आपको टच वाला मिलता है, थोड़ा बहुत मारुति ऐसा, और साथ ही में इसमें आपको गियर लीवर मिलता है प्रॉपर वाला। और इस गियर लीवर के होने के पीछे एक काफी तगड़ा रीजन है, अभी बताता हूँ थोड़ी देर में। और बाकी आपको जो सीटें वगैरह वो आपको बढ़िया मिलती है चौड़ी चौड़ी। और पीछे अगर आप आते हैं तो इसमें आपको कुछ ज्यादा ही तगड़ी स्पेस मिलती है, जिसमें आपको दो डिफरेंट सीटिंग फॉर्मेट मिलने वाले है। या तो आपको दो कैप्टन सीट्स मिलने वाली है जिसमें आप कैप्टन की तरह बैठेंगे, या तो आपको एक बढ़िया वाला सोफा मिलने वाला है जिसमें बढ़िया भाई मजे से बैठो सोफे की तरह। और जो इसकी सनरूफ है आपको पीछे की तरफ मिलती है, मतलब बैक ओरिएंटेड है इस गाड़ी की सनरूफ, जो कि काफी यूनिक सा है। और साथ ही में इस गाड़ी में आपको पीछे पत्ते वत्ते उगे हुए मिलते हैं, नीम का पत्ता पीछे उगा हुआ है। और इसलिए क्योंकि टाटा मोटर्स को एक कहावत काफी पसंद है, नीम का पत्ता कड़वा है। ये सब तो सही है, पर टाटा मोटर्स ने अभी दो तीन काफी तगड़े खुलासे कर दिए हैं जो कि अभी तक एक्सपेक्टेड था नहीं। जिसमें एक खुलासा ये करा है कि अभी तक हमने सोचा था कि ये गाड़ी सिर्फ इलेक्ट्रिक ओनली फॉर्मेट में आने वाली है, तो इसलिए सही होगी, कूल होगी। पर अब टाटा मोटर्स ने कह दिया है कि जो उनका 1.5 लीटर वाला टर्बो इंजन है वो कर्व में और सिएरा में अनवील करने वाले है या फिर लॉन्च करने वाले है। तो ये गाड़ी नॉर्मल आईसी इंजन फॉर्मेट में भी आने वाली है। तो भाई ये कब आया स्टोरी के बीच में? हम तो अभी तक एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इलेक्ट्रिक गाड़ी होने वाली है और बढ़िया इसे चार्जिंग वार्जिंग करके चलाएंगे, इसमें तो इंजन आने वाला है और 1.5 लीटर वाला। और इसलिए इस गाड़ी में आपको गियर लीवर मिलता है प्रॉपर, तो इसलिए आपको प्रॉपर जो ड्राइविंग है वो मिलने वाली है। और इसका जो लॉन्च है 2024 में होने वाला है, जो कि एक्सपेक्टेड है। तीन गाड़ियां 2024 में टाटा मोटर्स लॉन्च करने वाले हैं, कर्व, टाटा हैरियर ईवी और ये सिएरा। तो भाई एकदम जैम पैक्ड होने वाला है 2024, देखते हैं क्या होता है। और मुझे ये गाड़ी बहुत ही पसंद आई, ये शायद मेरी पहली गाड़ी हो सकती है टाटा मोटर्स की जो कि मैं लेने वाला हूँ। तो देखते हैं कभी गाड़ी लॉन्च होती है। और बाकी सब्सक्राइब कर लेना एक कम्युनिटी मेंबर बनने के लिए और एक रियल carversal प्रो बनने के लिए।